नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Doubtnut पर। बच्चों, आज मैं लेकर आया हूं वो टॉपिक जिसके आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और कह रहे थे कि सर हमें प्लीज़ इसके बारे में ज़रूर बताइए। CUET, इसकी पूरी जानकारी दीजिए, क्या है ये एग्ज़ाम, इस एग्ज़ाम के थ्रू कौन से कोर्सेज में एडमिशन मिलता है, इस एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, एग्ज़ाम में प्रश्न कौन से आएंगे, किस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे, कैसा होएगा ये एग्ज़ाम, ऑनलाइन होएगा कि ऑफलाइन होएगा, सब्जेक्ट क्या-क्या आएंगे, है ना। तो बहुत सारे मन में प्रश्न आ रहे होंगे, तो उन सारे प्रश्नों का आज सरल भाषा में, सिंपल लैंग्वेज में आपको मैं बहुत सीधे तरीके से बताने आया हूं। ज़्यादा लंबा नहीं होएगा वीडियो, पूरा देखिएगा स्टार्टिंग से लेकर एंड तक। सो स्टार्ट करते हैं। What is CUET? CUET common university entrance test. चलो सर, ये तो हो गई परिभाषा, है, है क्या? तो भैया सीधे शब्दों में बोले कि 45 ऐसी यूनिवर्सिटी, 45 ऐसी यूनिवर्सिटी जिनमें यूजी कोर्सेज जो होते हैं, अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज जो होते हैं, जैसे बीए, बीकॉम, बीबीए, बीएससी, ये जो कोर्सेज जो होते हैं बैचलर डिग्री वाले, अंडर ग्रेजुएट डिग्री वाले जो होते हैं, है ना, इन कोर्सेज में अगर आपको एडमिशन लेना है, सपोज आपके पास 12वीं कक्षा में, अ, बायोलॉजी थी, ठीक है, या मैथ्स थी आपके पास, तो आप क्या देते हैं, जेई का एग्जाम देते हैं। आप क्या देते हैं, नीट का एग्जाम देते हैं। जो बायो वाले होते हैं नीट का एग्जाम देते हैं, जो मैथ्स वाले होते हैं आपका जेई का एग्जाम देते हैं, है ना। जिनका नहीं हो पाता है फिर वो क्या करते हैं सर, बीएससी करते हैं, है ना, करते हैं ना। अब मैं आपसे बोलूं कि भैया आप बीएससी अगर करना चाहते हैं और बहुत ही बढ़िया कॉलेज से करना चाहते हैं, जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी से करना चाहते हैं, बॉटनी में करना चाहते हैं, जूलॉजी में करना चाहते हैं, बायोकेमिस्ट्री में करना चाहते हैं, है जी, बायोटेक्नोलॉजी में करना चाहते हैं, बीएससी करना चाहते हैं और बहुत ही बेहतरीन कॉलेज से करना चाहते हैं, सो आपको क्या उस कॉलेज में एडमिशन कैसे मिलेगा, दिल्ली यूनिवर्सिटी में कैसे एडमिशन मिलेगा? तो पहले मिलता था बच्चों किस आधार पर, 12वीं कक्षा में जो परसेंटेज आती थी उसके आधार पर मिलता था कि 12th class में जो भी परसेंटेज आती थी उसके आधार पर आप डीयू में या जेएनयू में या आपके, अ, जामिया मिलिया इस्लामिया में आपके एडमिशन होते थे। किस आधार पर? 12th की परसेंटेज के आधार पर। अब दिक्कत क्या होती थी कि सीबीएसई बोर्ड में थोड़ी सी लीनियंसी होती है, कंपैरेटिवली ज्यादा मार्क्स आ जाते हैं, 98, 99, इनफैक्ट 99.9% भी, है ना। वहीं, अ, बिहार बोर्ड, यूपी बोर्ड में अगर देखें तो इतना नहीं आ पाते हैं, थोड़ा सा कम ही होते हैं। अब वो बच्चा जिसका 99.5% आ रही है सीबीएसई बोर्ड में और वो बच्चा जिसकी 96% आ रही है बिहार बोर्ड में, ऑलमोस्ट कंसेप्चुअल वाइज अगर देखें तो सेम ही थे, बस थोड़ी सी लीनियंसी जो है थोड़ी सी किसमें ज्यादा हो जाती है आपकी सीबीएसई बोर्ड में।
ठीक है। सो कहने वाली बात जो थी कि वो 96% वाला बच्चा तो नहीं जा पाया ना किसमें, आपकी दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए। सो, इसी चीज को, नजरिए को ध्यान में रखते हुए हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया कि सब कुछ हटाओ, एक टेस्ट लेकर आओ, CUET, एक ऐसा टेस्ट जिसको अगर बालक या बालिका ने पास कर लिया तो वो इन 45 बढ़िया बढ़िया यूनिवर्सिटीज में एडमिशन का हकदार है। खत्म, खत्म परसेंटेज, 12वीं की परसेंटेज की खत्म हो गई है, वैल्यू नहीं रही। अगर आपको किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है, मान लो आपको बीएससी करनी है या बीबीए करना है या बीकॉम करना है या बीए करना है, तो आपको ये CUET देना अनिवार्य है इन 45 यूनिवर्सिटीज में। अब आप बोलेंगे सर ये टेस्ट कैसा होएगा, ये टेस्ट कैसा होएगा, क्या ऑफलाइन होएगा क्या ऑनलाइन होएगा? आइए सारी जानकारी मैं आपको बताता हूं। सबसे पहला, ये टेस्ट होएगा कंप्यूटराइज्ड, यानी ऑनलाइन होएगा, ऑनलाइन होएगा ये टेस्ट, ऑफलाइन नहीं है, ऑनलाइन है। दूसरा, 45 यूनिवर्सिटीज इसमें शामिल है, जिसमें से DU, Delhi university, JNU, Jawaharlal Nehru university हो गया, Jamia Millia Islamia, JMI, IGNOU, BHU, Banaras Hindu university, Aligarh Muslim university, AMU. So ये जो बड़ी-बड़ी जो यूनिवर्सिटीज हैं, है ना, जिनसे निकलकर बच्चे जो हैं बहुत ऊंची-ऊंची रैंक पर, ऊंची-ऊंची पोस्ट पर जाते हैं, ठीक है। सो इन यूनिवर्सिटीज में अगर आपको एडमिशन चाहिए किसी कोर्स में, अंडर ग्रेजुएट कोर्स में, तो प्रभु आपको देना पड़ेगा CUET का एग्जाम। तो अब आप बोलेंगे सर पहले नहीं होता था क्या? पहले भी होता था, पहले एक अलग नाम से होता था, CUSET नाम से होता था। पहले central university common entrance test नाम से होता था, CUCET नाम से होता था, central university common entrance test होता था, पहले भी होता था। तो सर पहले जब होता था तो फिर ये लाने की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि देखिए पहले ना मैंडेटरी नहीं था, जरूरी नहीं था कि अगर बच्चे को एडमिशन लेना है तो जरूरी नहीं है कि वो ये देगा। केवल 14 ऐसी यूनिवर्सिटी थी, केवल 14 ऐसी यूनिवर्सिटी थी जो इस एग्जाम के थ्रू बच्चे का एडमिशन लेती थी, सिर्फ 14। तो ये तो इंक्लूड, ये तो थी नहीं ऐसी यूनिवर्सिटी बड़ी बड़ी। तो इस वजह से ये जो प्रॉब्लम जो आ रही थी ना कि जो वास्तव में हकदार है बच्चा वो नहीं पहुंच पा रहा था इनमें, तो उसी चीज को खत्म करके ये एग्जाम कंडक्ट कराया गया। तो ये आपके फायदे का सौदा है जी। और, और क्या है सर इसमें?
ये एग्जाम कौन कंडक्ट कराएगी? वही organisation NTA, national testing agency, जो जेईई का एग्जाम कंडक्ट कराती है, जो नीट का एग्जाम कंडक्ट कराती है, वही ऑर्गेनाइजेशन कंडक्ट कराएगी। ठीक है, फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट थी पहले 6 मई थी, अब इसको एक्सटेंड कर दिया गया है, 22 मई कर दिया गया है। तो बेटा जिन्होंने एग्जाम का फॉर्म अभी तक नहीं भरा है प्लीज जरूर भरिएगा। मुझे पता है आप में से कई नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जेईई की प्रिपरेशन कर रहे हैं। आपका एम जो है मैं जानता हूं क्या नीट क्लियर करना है या जेईई क्लियर करना है, फिर भी हाथ में एक दूसरा ऑप्शन अगर हो तो कोई गलत थोड़ी ना है, है ना। आप जरा सोचिए, मैं एक सिंपल सी बात बता रहा हूं, एक सिंपल सी, बहुत सिंपल सी बात बता रहा हूं। हजार बच्चों में से दो बच्चों का सिलेक्शन हो रहा है नीट में, हजार में से दो बच्चों का सिलेक्शन हो रहा है नीट में, डाटा अगर देखें। वहीं अगर इस एग्जाम को अगर आप क्लियर करने की सोचेंगे तो यहां पर सौ बच्चों में से दो बच्चों का क्लियर होएगा। तो अब आप समझ सकते हैं ना, पेपर भी इजी होएगा और चांसेस जो हैं सिलेक्शन के बढ़ रहे हैं कि नहीं बढ़ रहे हैं? बिल्कुल बढ़ रहे हैं। और कोई छोटे मोटे कोर्स में नहीं जा रहे, कहीं ये सोचे कि छोटे मोटे कोर्स में जा रहे हैं। सो आपके पास में एक और ऑप्शन है, तो मैं आपसे यही बोलूंगा जो भी नीट एस्पायरेंट्स हैं, जो भी जेईई के एस्पायरेंट्स हैं, वो जरूर एस्पिरेंट्स, एस्पिरेंट्स जो हैं जरूर इस एग्जाम को, इसका फॉर्म जरूर भरिए। ठीक है, और एग्जाम जो है जैसा बताया गया कि पहला जो हफ्ता होएगा जुलाई का, उसमें कंडक्ट होएगा। चलिए सर, ये सारी चीजें हमें समझ में आ गई है, मोटे-मोटे तौर पर हमें ये समझ में आ गया है कि भैया ऑनलाइन टेस्ट है, 45 यूनिवर्सिटीज जो हैं अपने 45 यूनिवर्सिटीज के अंदर जो कोर्सेज हैं बीए, बीबीए, बीकॉम, ये जितने भी कोर्स, बीएससी, ये जितने भी कोर्सेज हैं, इनमें अगर एडमिशन लेना है बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज में तो ट्वेल्थ की परसेंटेज मैटर नहीं करेगी, ये एग्जाम क्लियर करना पड़ेगा, एनटीए कंडक्ट कराएगी, फॉर्म की लास्ट डेट 22 मई है, एग्जाम पहले हफ्ते में होएगा जुलाई के। ओके सर, अब ये बताइए सर, ये एग्जाम का पैटर्न क्या होएगा, एग्जाम में होगा क्या, कौन से सब्जेक्ट आएंगे? तो देखिए मैं आपको वो बुलेटिन दिखा देता हूं जो यहां पर रिलीज करी थी किसने, आपके एनटीए ने। ठीक है, एनटीए ने बोला है टोटल ये जो एग्जाम जो होएगा तीन सेक्शन है इसमें एग्जाम के। ठीक है, अब क्या है ना कि ये सारी चीजें बताने के लिए मुझे अपने पेन का इस्तेमाल करना पड़ेगा, टीचर हूं और बिना पेन का इस्तेमाल किए हुए कोई चीज बता दी तो मजा ही नहीं आएगा ना। ध्यान से सुनिए। सो देखिएगा, आपका जो एग्जाम जो होएगा वो तीन सेक्शन का होएगा, तीन सेक्शन का होएगा आपका एग्जाम। सेक्शन फर्स्ट, सेक्शन सेकंड और सेक्शन थर्ड, तीन सेक्शन का आपका एग्जाम है। यानी मान के चलिए जो cucet का जो एग्जाम होएगा ये टोटल तीन पेपर है आपके, तीन पेपर, ठीक है, समझ में आ रहा है? तीन पेपर होंगे, तीन पेपर एग्जाम जो होएगा उसके तीन पेपर होंगे। सबसे पहला पेपर जो है सेक्शन वन जो है, अब ये भी दो भागों में बटा हुआ है, एक है सेक्शन फर्स्ट ए, एक है सेक्शन फर्स्ट बी। क्या है सर ये first A first B section second section third, ये है क्या सर? बहुत कंफ्यूजन होता है, बहुत सिंपल तरीके से समझेंगे आराम से सरल भाषा में। देखिएगा सेक्शन फर्स्ट जो है वो है लैंग्वेज का एग्जाम, भाषा का एग्जाम होएगा। भाई बारहवीं कक्षा में आपके पास कोई ना कोई लैंग्वेज थी ना, ट्वेल्थ क्लास में थी ना, या तो इंग्लिश होएगी या हिंदी होएगी, गुजराती होएगी, मराठी होएगी, जो भी लैंग्वेज जो भी आपकी होगी है ना ट्वेल्थ क्लास में, उस लैंग्वेज का एग्जाम है। भाई बारहवीं कक्षा में भी तो आपने एग्जाम दिया था, हिंदी का एग्जाम नहीं दिया था, इंग्लिश का नहीं दिया था, दिया था ना, बस वही। तो सेक्शन वन जो है उसमें लैंग्वेज का एग्जाम होएगा, लैंग्वेज का। अब सर ये वन ए वन बी क्या है? अब देखिए वन ए में टोटल है थर्टीन लैंग्वेज और इसमें टोटल ट्वेंटी लैंग्वेज। अब ये क्या है सर? देखिए क्या है सेक्शन वन ए जो है ये तो भैया कंपलसरी है, कंपलसरी है, और सेक्शन बी जो है ये ऑप्शनल है। क्या मतलब सर, क्या मतलब है कंपलसरी ऑप्शनल? यानी मैं मान लो आपकी तरह एक बालक हूं और मैंने फॉर्म भरा है, फॉर्म भरने के बाद मेरा जो पेपर होएगा लैंग्वेज वाला, भाषा का जो टेस्ट होएगा मेरा, उसमें मुझे ये जो है ना सेक्शन ये तो देना पड़ेगा, जिसमें से टोटल तेरह लैंग्वेज है। आप जो लैंग्वेज सेलेक्ट करोगे, जैसे सपोज मैंने हिंदी सेलेक्ट कर ली है कि मैं हिंदी का टेस्ट देना चाहता हूं, तो मेरी हिंदी का टेस्ट होएगा, खत्म। अब मान लो कोई एक ऐसा बच्चा है जो विदेश से आया है या भारत में ही रहकर कोई दूसरी लैंग्वेज उसने सीख ली, मान लो जर्मन सीख ली, फ्रेंच सीख ली, स्पेनिश सीख ली, तो दूसरी लैंग्वेज, अलग लैंग्वेज, उसका वो एग्जाम दे सकता है, उसका मन है तो दे सकता है। ये ऑप्शनल है, देना चाहो तो दे दो, नहीं देना चाहो तो ये तो देना पड़ेगा, ये तो देना पड़ेगा। सर कितने क्वेश्चन आएंगे इसके, इस लैंग्वेज के एग्जाम के कितने क्वेश्चन आएंगे? तो बेटा इसके आएंगे टोटल पचास क्वेश्चन, और उन पचास क्वेश्चन में से चालीस क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट करने हैं।
अटेम्प्ट कितने करने हैं? 40। बताओ, सरल भाषा में समझ में नहीं आया कि भैया आपकी भाषा का होगा टेस्ट, लैंग्वेज का होगा टेस्ट। जो भी जिस भी लैंग्वेज का आप टेस्ट देना चाहते हैं वो सेक्शन वन ए में 13 लैंग्वेज में से एक होनी चाहिए। अब आप पूछेंगे ना सर कौन सी लैंग्वेज है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखो यहां पर सेक्शन वन ए में है टोटल 13 लैंग्वेज, 13 लैंग्वेज है, ठीक है। टोटल कितनी लैंग्वेज है बेटा? 13 लैंग्वेज है। सर कौन सी 13 लैंग्वेज है हम ये जानना चाहते हैं। मैंने कहा रुको बता रहे हैं। ये देखो लैंग्वेज जो है 13 लैंग्वेज कौन कौन सी है? तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम, मराठी, गुजराती, उड़िया, बंगाली, असामी, पंजाबी, इंग्लिश, हिंदी, उर्दू। इनमें से कोई एक तो आपने सेलेक्ट करनी है जिसका आप देना चाहते हैं टेस्ट। बोलिए समझ में आ गया? और सर वो जो दूसरी ऑप्शनल थी वो कौन सी थी? फ्रेंच है, स्पेनिश है, जर्मन है, नेपाली है, पर्शियन है, इटैलिक्स है, अरेबिक है, सिंधी है, संस्कृत है, कश्मीरी है, कोंकणी है, बोडो है, डोगरी है, मैथी है, मणिपुरी है, संथली है, तिब्बतन है, जापानीज है, रशियन है, चाइनीज है। यानी ये वो लैंग्वेजेस है जो ऑप्शनल है, आपका मन है, आप जानते हैं तो आप दे दीजिए टेस्ट। चल लैंग्वेज वाला समझ में आ गया। कितने प्रश्न आएंगे मैंने आपको बता दिया है, कितने प्रश्न आएंगे ये भी आप यहां पर देख सकते हैं। सर लैंग्वेज में 40 क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट करने, 50 आएंगे, 50 आएंगे, 40 आपने अटेम्प्ट करने। कितनी देर में? मात्र 45 मिनट में, मात्र 45 मिनट्स में, पौने घंटे में आपने ये निपटाना है पहला पोर्शन। ओके सर, ये हमारा सेक्शन फर्स्ट हुआ कंप्लीट। अब बढ़ते हैं सेक्शन सेकंड की तरफ। सर ये सेक्शन सेकंड क्या है? सेक्शन सेकंड है बेटा आपका जो मेन स्ट्रीम था, जो आपके पास ट्वेल्थ क्लास में जो मेजर जो सब्जेक्ट थे वो है। इसको हमने बोला है डोमेन। क्या बोला यहां पर? डोमेन। टोटल है 27 डोमेन, 27 डोमेन है। क्या है सर डोमेन? आइए दिखाते हैं आपको कौन कौन से डोमेन है। भाई आपके पास ट्वेल्थ क्लास में क्या था सर? या तो मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री है ना, या किसी के पास बायो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, या किसी के पास मैथ्स भी है, बायो भी है, दोनों है, है ना। तो ये मेन स्ट्रीम सब्जेक्ट थे। किसी के पास कॉमर्स है, किसी के पास आर्ट्स है, है ना, बिजनेस स्टडीज है, है ना, ये सब्जेक्ट्स थे ना, बिल्कुल थे। तो आपके पास दूसरा जो पेपर जो होएगा आपका सेक्शन सेकंड का जो पेपर होएगा, उसमें आपके जो मेन सब्जेक्ट है उनका <clears throat> उनका <clears throat> माफ करिएगा, उनका टेस्ट होएगा। सेक्शन सेकंड में उनका जो मेन सब्जेक्ट है आपके पास, कोर सब्जेक्ट है, उनका टेस्ट होएगा।
अब सर कौन कौन से हैं, आइए देखिएगा, ये बता देते हैं आपको। ये देखिए सेक्शन सेकंड में टोटल 27 डोमेन है, मैंने आपको बता दिया। यहां पर भी 50 क्वेश्चन आएंगे, 40 आपने करने हैं, 45 मिनट समय मिलेगा। फिर से सुन लीजिए, चालीस, अ, 50 क्वेश्चन आएंगे, 40 आपने अटेम्प्ट करने हैं और 45 मिनट मिलेगा। 27 आपके पास डोमेन है जिसमें से आप अधिकतम कितने सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने, मैंने बायो भी ले ली, मैंने फिजिक्स भी ले ली, केमिस्ट्री भी ले ली, है ना, और कोई सब्जेक्ट भी ले लिया है जी। तो कौन कौन से ले सकते हैं, मैक्सिमम कितने ले सकते हो, 6 सब्जेक्ट ले सकते हो। कौन कौन से, आइए बता देते हैं डोमेन कौन कौन से हैं। अकाउंटेंसी हो गया, दूसरा बायोलॉजी हो गया, तीसरा बिजनेस स्टडी हो गया, चौथा केमिस्ट्री हो गया, पांचवा कंप्यूटर साइंस हो गया, छठा इकोनॉमिक्स हो गया, सातवां इंजीनियरिंग ग्राफिक्स हो गया, आठवां एंटरप्रेन्योरशिप हो गया, नाइन्थ ज्योग्राफी हो गया, टेंथ आपका हिस्ट्री हो गया, ग्यारहवां होम साइंस, बारहवां knowledge tradition, thirteenth legal studies, fourteenth environmental science. यानी ये आपकी टोटल 27 ऐसे डोमेन हैं जिसमें से आप पेपर देना चाहते हो तो आप मैक्सिमम 6 डोमेन सेलेक्ट कर सकते हो। मैक्सिमम कितने, 6 डोमेन आप सेलेक्ट करेंगे मैक्सिमम, अधिकतम। ठीक है, तो सपोज आपने 6 डोमेन सेलेक्ट कर लिए, मैक्सिमम 6 डोमेन आपने सेलेक्ट कर लिए हैं, ठीक है, उनका आपके पास पेपर आएगा, उनके आपके पास क्वेश्चंस आएंगे, वो आपने सेक्शन सेकंड में करने हैं। आखिरी सेक्शन थर्ड ये है बेटा जी आपका, यहां पर भी कितने क्वेश्चन है, सेम बेटा वही, कितने, 50 क्वेश्चन, 40 अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है, और कितना समय मिलेगा, 45 मिनट का। सेम यहां पर भी 45 मिनट। ओके सर जी, समझ में आ गया, नॉर्मल है। आखिरी सेक्शन थर्ड जो सेक्शन है वो है आपका जनरल टेस्ट। सर अब ये जनरल टेस्ट क्या है? जनरल टेस्ट में होएगा आपका एप्टीट्यूड, आपकी रीजनिंग, आपका करंट अफेयर, आपकी जीके, है ना। सो सेक्शन थर्ड जो है बेटा, ये रहा सेक्शन थर्ड, इसमें क्या क्या आ जाएगा आपका, जनरल नॉलेज आ जाएगी, करंट अफेयर्स आ जाएंगे, मेंटल एबिलिटी आ जाएगी, आपकी रीजनिंग आ जाएगी। सिंपल से सिंपल से, ज्यादा प्रश्न नहीं कि ए से बी इतना चला, बी, बी से ये ए इतना, मतलब ए से बी एक व्यक्ति एक ए बिंदु से बी बिंदु तक इतना चला, फिर बी से सी तक इतना चला, सी और ए के बीच की दूरी नापी, मतलब इस तरीके से जनरल एप्टीट्यूड रीजनिंग टाइप के जो क्वेश्चंस जो होते हैं जो गवर्नमेंट एग्जाम्स में आते हैं, ठीक है। सो ये होएगा बेटा आपका 60 मिनट का सेक्शन थर्ड, थर्ड जो होएगा ये होएगा 1 घंटे का, और इसमें टोटल 75 क्वेश्चन आएंगे और आपने 60 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। लिख देता हूं यहां पर 75 क्वेश्चन आएंगे और उन 75 क्वेश्चन में से आपने 60 अटेम्प्ट करने हैं। टाइम मिलेगा यहां पर 60 मिनट का।
सो, ये है आपका एग्जाम का pattern, section A, section B, section third, मतलब फर्स्ट सेकंड थर्ड तीन टेस्ट होंगे, जिसमें से पहला लैंग्वेज, दूसरा आपका कोर सब्जेक्ट और तीसरा जनरल टेस्ट। सो ये है एग्जाम का पैटर्न बेटा। आशा करता हूं आपको ये चीज समझ में आ गई होएगी। नेगेटिव मार्किंग होएगी इसमें, ये भी मैं लिख देता हूं। टेस्ट जो होएगा वो कैसे होएंगे, क्वेश्चंस कैसे होएंगे, एमसीक्यू होएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होएंगे, सीधी सी बात है। नेगेटिव मार्किंग होएगी, यस नेगेटिव मार्किंग होएगी। और क्वेश्चंस जो होएंगे टोटली ट्वेल्थ बेस्ड होएंगे। जो ये आपका सेक्शन सेकंड जो है ना, सेक्शन सेकंड और फर्स्ट में लैंग्वेज जो आप डालेंगे है ना, ये ट्वेल्थ बेस्ड होएंगे, ट्वेल्थ बेस्ड एनसीईआरटी, यानी टोटली एनसीईआरटी बेस्ड आपके क्या होंगे, क्वेश्चंस होंगे ट्वेल्थ बोर्ड के हिसाब से, ठीक है। सो ये थी बेटा मेरे हिसाब से जो मुझे लगता है कि काफी है इतनी जानकारी। अब दुनिया बहुत सारी चीजें आपको बताएगी, बहुत कुछ ऐसा वैसा, इतने शिफ्ट उतना शिफ्ट आएगा, पता लग जाएगा। वो हमारे जो बुकलेट दे रखी है इंफॉर्मेशन बुकलेट, उसमें बता रखा है कि आपको जब आएगी रिलीज होएगी इंफॉर्मेशन बता दिया जाएगा कितनी शिफ्ट होएंगी। कोई बोल रहा है दो शिफ्ट होएगी, कोई बोल रहा है मल्टीपल शिफ्ट होएगी, हालांकि उस फॉर्म में भी मल्टीपल शिफ्ट लिखा हुआ है। इसकी क्लैरिटी अभी मुझे भी नहीं है, हो जाएगी तो मैं आपको बता दूंगा कितने शिफ्ट में होएगा ये एग्जाम। जितना मुझे समझ में आया, जितना मुझे जानकारी है वो मैंने आपको बता दिया है सीधे सीधे तरीके से बेटा। क्या क्या कि ये एक ऑनलाइन टेस्ट है, 45 बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज जिसमें बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज में अगर आपको एडमिशन चाहिए ये एग्जाम आपको देना पड़ेगा। एग्जाम एनटीए कंडक्ट कराएगी। फॉर्म की लास्ट डेट 22 मई हो चुकी है। एग्जाम फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में होएगा। एग्जाम के तीन पार्ट हैं, section first, second, third. First के दो पार्ट है, one A one B. One A compulsory है, वन बी ऑप्शनल है। ये लैंग्वेज का एग्जाम है, जो भी लैंग्वेज आप सेलेक्ट करेंगे उसका पेपर आएगा। सेक्शन सी जो है, सेक्शन सेकंड जो है वो डोमेन है। डोमेन में 27 डोमेन है, जिसमें से मैक्सिमम आप 6 डोमेन सेलेक्ट कर सकते हैं। क्वेश्चन यहां पर भी 50, यहां पर भी 50, 40 अटेम्प्ट करने 45 मिनट में। सेक्शन थर्ड जनरल टेस्ट है, 75 क्वेश्चन, साठ पिचहत्तर क्वेश्चन आएंगे, 60 उसमें से करने हैं, 60 मिनट में लेंगे, ठीक है। एमसीक्यू होएगा, नेगेटिव मार्किंग होएगी, टोटली ट्वेल्थ बोर्ड की एनसीईआरटी पर बेस्ड होएंगे क्वेश्चंस। सिलेक्शन के चांसेस ज्यादा है कंपैरेटिव टू नीट और जेईई का एग्जाम, क्योंकि वो, वो एग्जाम इससे भारी एग्जाम है, आप समझ सकते हैं। तो जितने भी बच्चे हैं जो मुझे जानते हैं, जो पढ़ते हैं इस चैनल पर आकर, या जो नहीं भी जानते हैं, जो अगर इस वीडियो को देखते हैं, आप नीट एस्पिरेंट हैं या जेईई एस्पिरेंट हैं।
सो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज इस फॉर्म को जरूर भरिएगा। हाथ में एक और चीज होना बहुत जरूरी है, जरूर भरिए इस फॉर्म को, ठीक है। कुछ ना होने से बेहतर है कुछ ना कुछ तो होना। हम जानते हैं आपका एम जो है नीट क्लियर करना है या जे डबल ई क्लियर करना है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि, अ, नहीं मिला तो क्या करोगे। बाय द वे, अगर नहीं मिल पाया, मान लो अगर कोई ऐसी कंडीशन होगी कि मेहनत बहुत करी, दबा कर करी, लेकिन कुछ ऐसी कंडीशंस हो गई कि उस टाइम पे एग्जाम टाइम पे हमारा दिमाग नहीं चल पाया, क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं हो पाए, सिली मिस्टेक्स हो गई हैं, तो उसके बाद क्या करोगे? सर एक और साल करेंगे, करो, मेहनत करो, लेकिन हाथ में अगर एक ऑप्शन होएगा कि आप ऐसी बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज में भी आप जाकर पढ़ाई कर सकते हैं, साइंटिस्ट बन सकते हैं, बड़े-बड़े बहुत प्रतिष्ठित व्यक्ति इन यूनिवर्सिटीज में पढ़े हैं मेरे भाई, ऐसा नहीं है, आप इनको हल्के में मत लीजिएगा। सो मेरी रिक्वेस्ट रहेगी आप सभी से कि इस फॉर्म को जरूर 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 भरिए, जरूर भरिएगा, ठीक है। और अब फाइनली आप ये पूछेंगे क्या सर हम इसकी प्रिपरेशन कैसे करें, क्या डाउटनट कुछ हेल्प करेगा? जी हाँ, जल्दी डाउटनट लेकर आ रहा है आप सभी के लिए CUET की प्रिपरेशन के लिए कोर्स। जल्दी उस कोर्स को लॉन्च करेंगे और उसमें आपके साथ मिलेंगे, ठीक है। तो आशा करता हूं आज की इंफॉर्मेशन आपको समझ में आ गई होगी सरल भाषा में, ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटी नहीं, सरल भाषा में। लगे अगर अच्छा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा इस चैनल को। जुड़ने के लिए धन्यवाद, रुकने के लिए धन्यवाद, सुनने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.